Hello everyone, welcome back to our channel Kashmir Food Fusion. Click on the subscribe button here to subscribe to our channel and press the bell icon button to remain updated. आज हम आपको सिखाएंगे आप घर पे Doude alle कैसे बना सकते हैं। ये कश्मीर की एक स्पेशलिटी है जो pumpkin से बनाई जाती है, जिसको कश्मीर में मशीद आल कहते हैं। ये Doude alle जो है ये wazwaan में भी सर्व की जाती है एज अ चटनी। ये बहुत टेस्टी बनती है। हम आपको सिखाएंगे आप ये नमकीन और मीठी दोनों किस तरीके से बना सकते हैं। So do watch this video till the end और हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। यहाँ पे हमने इंग्रेडिएंट्स में लिया है pumpkin दो किलो या मशीद आल। इसको अच्छे से पील किया है और इस तरीके से छोटे स्लाइसेस बनाए हैं। फिर साथ में हमने यूज़ किया है यहाँ पे कर्ड या जामदुद वन के जी आठ किलो। हमने यूज़ किया है गार्लिक के क्लोव्स, हमने यहाँ पे रोहन यूज़ किया है इस तरीके से। फिर यूज़ किया है हमने हनी या माश मीठी वाली बनाने के लिए। वॉलनट कर्नल्स या हमने अखरोट लिए हैं यहाँ पे डून, रेजन्स या किशमिश, आलमंड्स या बादाम, क्यूमिन सीड्स या ज़्यूरी इम्पॉर्टेंट है इसमें। साथ में हमने यूज़ किया है कैशूज़ या काजू, सॉल्ट, नून नमकीन वाली बनाने के लिए। सबसे पहले आप एक बोल लेंगे, उसके ऊपर डाल देंगे मसलिन क्लॉथ या मलमल का कपड़ा। फिर उसमें आप डाल देंगे ये जो कर्ड है या जाम दूध, क्योंकि हमें हंग करके रखना है, लटका के रखना है एक्स्ट्रा वाटर निकालने के लिए, इसलिए इसको हंग कर्ड कहते हैं या कश्मीरी में चकस त्रवित जाम दूध। सो इस तरीके से आप ये मलमल का कपड़ा लेंगे, इसको आप अच्छे से टाइट not कर देंगे और फिर ये लटका के रखेंगे ताकि सारा एक्स्ट्रा वाटर निकल जाए और हमें क्रीमी टेक्सचर्ड योगर्ट मिले। यहाँ पे हमने लिया है प्रेशर कुकर में pumpkin. तो इस तरीके से हमने पील किया है pumpkin को और छोटे स्लाइसेस करके डाल दिया है। अब लेंगे हम गार्लिक या रोहन छः से सात क्लोव्स और पानी डाल देंगे और इसको लिड से कवर करके रखना है हमें। तीन चार विसल्स देनी है इसको बर्नर पे। जाम दूध जो है वो आप हंग करके रखेंगे कम से कम पाँच छः घंटे कर्ड, ताकि उसमें वाटर निकल जाए, और pumpkin को तीन चार विसल्स के लिए रख देंगे प्रेशर कुकर में। यहाँ पे हमने बॉइलिंग वाटर लिया है पानी, और इसमें हम डाल देंगे आलमंड्स, बादाम, और बाद में डाल देंगे हम इसमें साथ में ही वॉलनट्स भी। आप ये बॉईल भी कर सकते हैं, लेकिन जब तक हमारी pumpkin तैयार होगी हम इसको बॉइलिंग वाटर में रखेंगे। ये देखिए pumpkin की लिड अब खोल देंगे हम।
तो ये सॉफ्ट हो चुकी है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसको भी हमें मलमल के कपड़े में रखना है हंग करके। तो यहाँ पे हमने दूसरी बोल ली है और साफ मलमल का कपड़ा या मसलिन क्लॉथ उसके ऊपर डाल देंगे आप ये pumpkin अब मशे दाल, और इसको भी अब अच्छे से टाइट नॉट बनाएंगे और हंग करके रख देंगे, लटका के रख देंगे कहीं पे। इसमें एक्स्ट्रा गार्लिक जो है आपको वो रिमूव कर देंगे आप। इसको अच्छे से लटका के रखेंगे आप किसी जगह पे ताकि इसका ये पानी जो है सारा निकल जाए। ये भी आप चार पाँच घंटे तक रखिएगा। तो पाँच घंटे बाद देखिए जो ये कर्ड है ये सारा एक क्रीमी रह चुका है अब, और जो इसमें पानी था वो निकल चुका है। इसको आप बोल में रख देंगे सेपरेट करके, देखिए। और यहाँ पे हमने छानी ली है सीव, और हम इस सीव में से पास करेंगे pumpkin जो हमने रखी थी चार पाँच घंटे घंटे के लिए, फोर फाइव आवर्स के लिए हंग करके। तो आफ्टर फोर फाइव आवर्स आपको जो जाम दूध या कर्ड लिया है वो भी निकाल देना है, और ये pumpkin भी। Pumpkin को हम सीव में से इसलिए पास कर रहे हैं क्योंकि हमें इसका सॉफ्ट पल्प चाहिए, जो इसमें ऊपर एक्स्ट्रा फाइब्रस रहेगा मटेरियल वो हमें नहीं चाहिए। सो आप ये हाथ से अच्छे से सीव में से पास करेंगे, छानी में से, और जो इसमें रहेगा आपको सॉफ्ट पल्प बोल में वो यूज़ करना है। ऊपर जो है एक्स्ट्रा फाइब्रस मटेरियल है ये डिस्कार्ड कर देना है। तो ये देखिए अब जो ये पल्प रह चुका है इसमें और एक्स्ट्रा वाटर होता है, लेकिन वो हम जब मसलिन क्लॉथ में डालेंगे मलमल के कपड़े में, वो हमें हंग करके नहीं रखना है, वो हम with the help of our own hand squeeze करेंगे, निचोड़ देंगे। तो ये आप देख सकते हैं हमने साफ़ कपड़ा लिया है मलमल का, उसमें हम डाल रहे हैं ये pumpkin का पल्प। और अब इसको हम अच्छे से पहले बंद कर देंगे एक कॉर्नर पे, और इसको ये देखिए स्क्वीज़ करना है, आपको निचोड़ना है, लेकिन इतना स्क्वीज़ नहीं कीजिएगा कि जो pumpkin का पल्प है ये मलमल के कपड़े से बाहर आ जाए। आपको हाथ से इसको आहिस्ता आहिस्ता करके स्क्वीज़ करना है ताकि ये पानी जो है इसमें और एक्स्ट्रा वो निकल जाए और हमारे पास सिर्फ प्योरली पल्प रहे इसका। ये देख सकते हैं आप। तो ये वाटर और बोल डिस्कार्ड कर देंगे आप, और यहाँ पे pumpkin हमारे पास है। तो ये स्टेप्स बहुत इंपॉर्टेंट थे सारे, ये आप ज़रूर इस तरीके से फॉलो करेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे ये हंग कर्ड, ये आपको सारा एक साथ नहीं डाल देना है। यहाँ पे आप इससे भी ट्रेडिशनल वे में कर सकते हैं इसको मिक्स, लेकिन हम यूज़ कर रहे हैं यहाँ पे एक सीधे विस्कर जो हर एक घर में होता है। We should always try to make life easier. ज़रूरी नहीं है हम ट्रेडिशनल यूटेंसिल्स ही यूज़ करें एंड स्टिक टू देम। जिस तरीके से आपको आसानी हो, या बाहर भी बहुत लोग हैं outside Kashmir who can't use these traditional things, तो हमने आपके लिए दिखाया है। आप विस्कर से भी कर सकते हैं, या अगर आपके पास ये भी नहीं है you can use your own clean hands इनको मिक्स करने के लिए। तो जो ये पल्प है pumpkin का उसमें हमने डाल दिया है अब ये हंग कर्ड या चकस त्रावित ज़ाम दोद। ये एक साथ ऐड नहीं करना है जैसा कि मैं बोल चुकी हूँ, ये आहिस्ता आहिस्ता करके आप ऐड कर देंगे जितना आपको लगेगा रिक्वायर्ड है टेस्ट के अकॉर्डिंग।
अगर एक्स्ट्रा थोड़ा बचेगा you can use it later to make some other chutney. तो अच्छे से आप ये मिक्स करेंगे। ये देखिए, ये स्मूथ बनना चाहिए, इवन आउट होना चाहिए। तो अगर आप चाहते हैं आप अपने हाथों का भी आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं। जो हमारे पास आलमंड्स थे उनका हमने छिलका उठा दिया है और आलमंड्स यानी बादाम का छिलका उठाने के बाद उनको छोटे पीसेस किए हैं, चॉप किया है। और जो हमारे पास वॉलनट्स थे या डून गोजे उनको भी हमने चॉप किया है। तो ये चॉप्ड आलमंड्स और वॉलनट्स हैं, इनको आप चॉप ही करेंगे, छोटे छोटे पीसेस कर देंगे, मोटे पीसेस अच्छे नहीं लगते हैं इसमें चटनी में। अब डाल देंगे इसमें हम ज़ीरा। ज़ीरा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, हमने एक चम्मच डाल दिया है। अगर आपको कम या ज़्यादा पसंद है you can adjust it accordingly, there is no hard and fast rule कि कितना जाना चाहिए इसमें। सो ये अच्छे से मिक्स करेंगे आप फिर से। आप ये सब कुछ कर सकते हैं इन मॉर्टल एंड पेसल, नियम छोट जिसको कहते हैं कश्मीरी में, या तो modern way in a bowl. तो अब लेंगे हम एक्स्ट्रा जो हमारे पास है, इसमें हमें टू हाउस में डिवाइड करेंगे क्योंकि हम ये नमकीन भी बना रहे हैं और मीठी भी। तो हम आधा ले रहे हैं दूसरे बोल में जिसमें हम सॉल्ट ऐड कर देंगे, नमक या नून, ताकि वो नमकीन बन जाए। और कुछ रख रहे हैं इस बोल में जिसको हम मीठा ऐड कर देंगे। सो सॉल्ट आप ज़्यादा ऐड नहीं करिएगा, थोड़ा ऐड करिएगा, या again depending on your own taste. इसीलिए पहले आप कम ही सॉल्ट ऐड करिएगा क्योंकि कम सॉल्ट को आप फिर बाद में और ऐड कर सकते हैं। अगर आपने पहले ही ज़्यादा सॉल्ट ऐड कर दिया then there be a problem. लेकिन अगर ऐसा भी हो जाए तो फिर आपके पास जो एक्स्ट्रा हंग कर्ड बचा होगा जामदोद चकस त्रवित, वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। You don't need to worry अगर आपको नमक भी ज़्यादा हो जाए, लेकिन प्रेफरेबली कम ही ऐड कीजिएगा। जो मीठी वाली है उसमें हमने रेजन्स डाल दी हैं, किशमिश। नमकीन वाली में ये बट ऑफ कोर्स नहीं जाएंगे क्योंकि किशमिश मीठी होती है। तो जो किशमिश है ये भी आप चॉप कर सकते हैं या इस तरीके से डाल सकते हैं या स्किप कर सकते हैं, depending upon your own preference. और हमने इसमें शहद डाल दिया है या माच honey to make it sweet. ये हनी भी कितना यूज़ करना है, this is also your own call, कितना आपको अच्छा लगेगा, मीठा कितना खाते हैं उतना आप ऐड कर दीजिएगा। सो so, कितना सॉल्टी बनाना है और कितना मीठा बनाना है, those are your own preferences, your own calls, how much you like it. तो हमारे पास अभी दोनों हैं, मीठी भी और नमकीन भी। तो हम ये डिश आउट करेंगे। आप ये दोनों तरीकों से ट्राई कर सकते हैं, वाज़वान में भी बनाई जाती हैं ये और सब पसंद करते हैं इसको, बड़े हो छोटे हो। तो आप ये रेसिपी ट्राई करके हमें ज़रूर अपना फीडबैक सेंड कीजिएगा और हमारे फेसबुक और Instagram page Kashmir food fusion पे अपने पिक्चर फीडबैक भी ज़रूर सेंड कीजिएगा।